चलो स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे नेटवर्क नेटवर्किंग का कॉन्सेप्ट। ऑलरेडी सभी लोगों को पता है what is network, what is networking. ये देखो, नेटवर्क सिक्योरिटी को समझने के लिए या सिक्योरिटी पेनिट्रेशन टेस्टिंग या किसी भी रिमोट डिवाइस पर चेक करने के लिए हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो राउटिंग प्रोटोकॉल्स होते हैं, जो networking protocols होते हैं एंड जो फंक्शन होता है ना नेटवर्क का, कंपोनेंट्स का, वो सब समझना काफी जरूरी होता है। लाइक अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि एक कंपोनेंट नेटवर्किंग में काफी ज्यादा आपने सुना होगा कि nic card का नाम सुना होगा आपने, या वाईफाई सिक्योरिटी का कंपोनेंट सुना होगा आपने। तो एग्जैक्टली अगर इन सब चीजों पे हमें नॉलेज है, इनका फंक्शन हमें पता है, तो डेफिनेटली पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हैं या उसकी वल्नरेबिलिटी एनालिसिस करते हैं, तो हम एग्जैक्टली पता कर पाएंगे कि what are the vulnerabilities in the particular point, कि किस तरीके की कमियां हैं एक किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट के अंदर। ओके, तो ये तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। व्हाट इज नेटवर्क, नेटवर्किंग काफी लंबा सिलेबस आएगा, ये भी काफी डेप्थ में चीजें हैं। तो ये एंड मैं कोशिश करूंगा इसका जो रिकॉर्डेड वीडियो है ना वो आपको वीकेंड में कंप्लीट प्रोवाइड कर दूं। ओके, जितना भी ये होगा, क्योंकि काफी आ, मतलब रिपीटेड क्लास अगर आप देखते हो उसको रिपीट करके अगर समझना होगा तो आपको लास्ट में मैं वीडियो का लिंक शेयर कर दूंगा, आप लोग उसको देख लेना। अभी इधर पूरा फोकस करेंगे समझने के ऊपर, राइट। वीडियो मिल जाएगा, बट अभी नहीं कि मैं कल ही अपलोड कर दूं आज वाला। हाँ, सैटरडे संडे में आपको कंप्लीट जितना इधर दो तीन दिन आप चार दिन पढ़ोगे वो सब मिलेगा। ओके,
सर प्रीवियस क्लास की पीडीएफ बोले थे सेंड करने के लिए, नहीं मिली अभी।
प्रीवियस क्लास में कोई पीडीएफ ही नहीं था, वो तो बस लाइव प्रैक्टिकल्स था विंडोज टेन का ना।
वो नहीं, उसके पहले का भी नहीं मिली है।
उसके पहले क्या पढ़ाया गया था, चलो देखते हैं।
ओके।
तो ठीक है, यहाँ पे व्हाट इज नेटवर्क, नेटवर्किंग, ये सारे पॉइंट्स को कवर करते हैं। नेटवर्क इन द सेंस होता है communication between networking devices, right, sorry connection between networking devices. जैसे कि आपके पास बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं, इनके बीच में आपने कनेक्शन एस्टेब्लिश कर दिया, ये नेटवर्क होता है। ओके, नेटवर्किंग होता है डिवाइसेस के बीच का ट्रांसमिशन, यानी कि अगर यहाँ पे देखो एक पीसी है जो कि है टेन जीरो जीरो थर्टी करके, और इधर एक स्मार्टफोन है, अगर यहाँ से इसको डेटा ये सेंड करता है या ये पीसी थ्री जो है पीसी फोर यानी कि यूजर फोर को इंफॉर्मेशन सेंड करता है, तो ये हमारा नेटवर्किंग प्रोसेस होता है। यानी कि जब भी डेटा शेयरिंग का प्रोसेस स्टार्ट होता है वो हमारा नेटवर्किंग प्रोसेस होता है, राइट।
एंड इन्हीं के बीच इंटरनेटवर्किंग कॉन्सेप्ट भी आता है और इंटरनेटवर्किंग कॉन्सेप्ट यहाँ पे मैंने मेंशन करा हुआ है कि ये हमारा एक नेटवर्क वन है और इधर हमारा एक नेटवर्क टू है। ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पर है, मे बी ये इंडिया में है, ये आपका यूएसए में है, ये डिफरेंट लोकेशन पर हो सकता है। और ये दोनों नेटवर्क एक आईएसपी या इंटरनेट के माध्यम से कनेक्टेड है। ओके, अब ये जो आईएसपी है ये क्या करेगा, आप अगर कोई भी इंफॉर्मेशन सेंड करते हो तो ये आपके इस लोकेशन तक इंफॉर्मेशन सेंड करने में हेल्प करता है। ओके, तो ये यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन मिलती है। So this process is called internetworking process. Okay, और you can say internetworking communication is the communication where WAN devices are connected to each other. Okay, तो ये ये कौन नोटेशन uh, यूज कर रहा है, डिलीट करो इसको। तो समझ में आया, ये हमारा कॉन्सेप्ट कहलाता है इंटरनेटवर्किंग प्रोसेस। सो ये हमारा सिंपल नेटवर्क नेटवर्किंग का कॉन्सेप्ट रहा। अभी बीच में ये सब मत टाइप करो यार, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है P to P and client server model. ये भी आपने सुना होगा। पी टू पी मतलब होता है कि जब एक डिवाइस डायरेक्टली किसी दूसरे डिवाइस को डेटा सेंड करे without any third party authentication.
Power to power, point to point.
Yes, तो यहाँ पे क्या है कि हमारा ये डिवाइस वन डिवाइस टू को डायरेक्टली इंफॉर्मेशन सेंड कर रहा है। There is no need of any authentication from third device. किसी भी तरीके का यहाँ पे कोई ऑथेंटिकेशन लेने की जरूरत नहीं है किसी तीसरे डिवाइस से, या कोई परमिशन की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली ये दोनों एक दूसरे को डेटा सेंड कर सकते हैं। ऐसा नेटवर्क मॉडल जहाँ पे डिवाइसेस एक दूसरे को इंडिपेंडेंट वे से, मतलब कि स्वतंत्रता पूर्वक, है ना, पूरा का पूरा वो डेटा सेंड कर पाए from one to another is called P to P model. अब यहाँ पे क्या है कि एक और अगर मैं यहाँ पे पीसी लगा दूँ, ओके, और इस पीसी को डेटा सेंड करना है और ये कनेक्शन यहाँ से मैं देता हूँ। अब ये कनेक्शन अगर यहाँ से डायरेक्ट इसको चला जाए तो ये पी टू पी हो जाएगा, राइट? क्योंकि अगर ये डिवाइस इसको डेटा सेंड करना चाहे तो डायरेक्टली सेंड कर सकता है, बट अगर ये कनेक्शन ना दे, हम यहाँ से यहाँ फिर यहाँ से यहाँ दें, तो क्या ये पी टू पी मॉडल होगा? क्योंकि ये इस इस डेटा को आगे पास कर रहा है। तो डायरेक्ट कम्युनिकेशन जब डिवाइसेस के बीच में हो is called P to P model. Okay, तो पॉइंट टू पॉइंट कनेक्शन होता है। एक और हमारा नेटवर्क डिजाइन होता है नेटवर्क के अंदर, जब भी हम लोग एक नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर डिजाइन करते हैं, लाइक कि हम एक इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं, ये हमारा आईएसपी हो जाता है। ISP in the sense internet service provider, और ये हमें सर्विस प्रोवाइड करता है, इंटरनेट लाइन मिलता है, हम राउटर वगैरह पे कॉन्फ़िगरेशन करते हैं, फिर आगे स्विच वगैरह लगाते हैं, सर्वर इंप्लीमेंट करते हैं, यूजर एक्सेस करता है हमारा इंफॉर्मेशन ये। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि क्लाइंट सर्वर मॉडल हो जाता है। यहाँ पे कुछ क्लाइंट्स इन्वायरमेंट स्टेब्लिश किया गया है, लाइक कि these are the clients and this is the server, like this is the web server.
www.google.com or seekolive.com and these all clients are accessing the servers, okay, information. ये सारे क्लाइंट्स क्या कर रहे हैं, इस सर्वर की इंफॉर्मेशन एक्सेस कर रहे हैं। तो ये जो प्रोसेस कहलाएगा ये हमारा क्या कहलाएगा, client server model. Okay, simple ये हमारा हो जाता है client server model. Client server model और जो भी हमारे कम्युनिकेशन होते हैं डिवाइसेस के बीच में, मल्टीपल सब प्रोटोकॉल्स की जरूरत पड़ती है। अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन सेंड और रिसीव करते हो किसी को भी, तो वहां पे जरूरत पड़ती है आपको कुछ प्रोटोकॉल्स की। फॉर एग्जांपल ये आपको बेसिक थोड़ा सा पता भी होना चाहिए, लाइक कि smtp प्रोटोकॉल का यूज किस लिए किया जाता है, नहीं पता? ठीक है, देखो यहाँ पे एक यूजर है यूजर वन, और यहाँ पे एक यूजर है यूजर टू, और ये एज अ सेंडर मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है और ये रिसीवर है। सेंडर क्या करता है, कोई ईमेल सेंड करता है, जैसे कि मैं अगर कोई भी आपको नोट शेयर करता हूँ ईमेल पर, तो मैं क्या करूंगा, अपने कंप्यूटर पर अपना ईमेल ओपन करूंगा, ईमेल में कंपोज करूंगा, उसके अंदर मैं पूरा का पूरा मेल राइट करूंगा, डिजाइन करूंगा, अटैचमेंट अपलोड करूंगा, उसके बाद मैं सेंड करूंगा। हमारा वो पर्टिकुलर जो मेल है हमारे कंप्यूटर से इंटरनेट की हेल्प से हमारे सर्वर पर जाएगा, यानी कि जो मेल सर्वर होगा। अब मान लिया कि मैंने गूगल डॉट कॉम या जीमेल डॉट कॉम का सर्वर यूज किया हुआ है, तो हमारा सबसे पहले वो मेल कहाँ पे जाएगा, जीमेल के सर्वर पर जाएगा। और जीमेल के सर्वर में जैसे कि हम हम किस यूजर से हैं, जैसे कि यूजर डेटाबेस फाइंड होता है कि यूजर को भेजा गया किसको। अब मान लिया ये यूजर है user two at the rate Gmail dot com, okay, और सेंडर है user one, user one at the rate Gmail dot com. अब सेंडर, अब ये याहू डॉट कॉम भी तो हो सकता है, ठीक है, प्रोटोकॉल्स का अंडरस्टैंडिंग समझना आप, ये याहू डॉट कॉम भी हो सकता है। तो क्या Yahoo dot com server Gmail dot com के सर्वर पर अपना ईमेल कंपोज कर पाएगा, सेंड कर पाएगा?
No sir.
यस। क्यों
सर करता।
सर कर पाएगा कर पाएगा
कर सकता है?
Sir जीमेल सर्वर और याहू सर्वर में डिफरेंस नहीं होगा सर?
सर।
नहीं है, जैसे कि मैं मेल सेंड की बात कर रहा हूँ, दोनों सर्वर डिफरेंट है। मेल सर्वर जो है हमारा जीमेल डॉट कॉम का, ये अलग सर्वर है, अलग इसका कंप्लीट डेटा है, और जो हमारा याहू डॉट कॉम है ये बिल्कुल अलग है, है ना, ये किसी और के अथॉरिटी ओनरशिप पर चल रहा है, कुछ और फंक्शन होंगे, मे बी यहाँ पर लाइनक्स सर्वर चल रहा है, मे बी यहाँ पे विंडोज सर्वर चल रहा है, सब कुछ डिफरेंट है।
अलग है यस सर। हम्म। यस सर।
बट क्वेश्चन ये है कि क्या Yahoo dot com user Gmail user को डेटा सेंड कर पाएगा? तो यस, डेटा सेंड कर सकता है।
हाँ हाँ कर पाएगा सर। हाँ।
तो यहाँ पे ये है कि जो डेटा सेंड कर पा रहा है इनकी पॉलिसीज क्या है। अब देखो, डेटा सेंडिंग पॉलिसी एक ही बेस, मतलब एक ही प्रोटोकॉल पे डिपेंड होता है कि अगर मैं डेटा हाई डेटा स्ट्रीमिंग कर रहा हूँ या वीडियो कॉल कर रहा हूँ किसी को ऐसा, तो वहां पे यूडीपी रिस्पॉन्सिबल है, राइट। अब मैं चाहे व्हाट्सएप के थ्रू वीडियो कॉल करूं, चाहे जूम के थ्रू करूं, रिस्पॉन्सिबल तो ये प्रोटोकॉल है ना उसको मैं मैनेज करने के लिए। तो ये सर्वर कोई भी हो सकता है, बट इनके बीच में जो सर्विसेज मैनेज हो रही है, जो प्रोटोकॉल्स यूज हो रही है, वो सिमिलर है। तो डेफिनेटली ये सब एक दूसरे को डेटा सेंड कर पाएंगे। अब smtp प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है ईमेल को सेंड करने के लिए, राइट। और पीओपी या imap प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है ईमेल को रिसीव करने के लिए। तो चाहे वो याहू हो चाहे वो जीमेल हो, दोनों इस्तेमाल करेंगे सेम प्रोटोकॉल। तो मुझे यहाँ पे प्रोटोकॉल को ये समझाना था कि अगर प्रोटोकॉल्स ना हो, नेटवर्किंग प्रोटोकॉल्स, तो जो भी हमारा डेटा है उसका कोई मैनेजमेंट फॉर्मेट नहीं होगा कि डेटा कहाँ जाना है, किसको जाना है, है ना, उसका लॉ क्या होगा, राइट। तो एग्जैक्टली अगर हमें सेंडर से ईमेल को रिसीवर तक पहुंचाना है तो हमारा यहाँ पे प्रोटोकॉल्स का प्रॉपर वर्किंग होना और इनको समझना आना चाहिए, ताकि हम नेटवर्क में ट्रबल शूटिंग या ये सब कर पाए। हम वर्किंग ऑफ प्रोटोकॉल्स क्यों पढ़ा रहे हैं या क्यों हम लोग समझ रहे हैं सिक्योरिटी में, क्योंकि फॉर एग्जांपल आपको एक ईमेल रिसीव होता है और इस ईमेल में कुछ बग वगैरह होते हैं, कोई मालवेयर कोड भेजता है, कोई फिशिंग लिंक भेज देता है, ऐसा कुछ। So is there any option to track the particular destination या सोर्स? उस पर्टिकुलर सोर्स को आप ट्रैक कर सकते हो, कुछ ऐसी प्रोटोकॉल्स, कुछ ऐसी आईपीस के आप फाइंड कर सकते हो, कहाँ से आया ईमेल, कौन सी प्रोटोकॉल से, कैसे एग्जैक्टली अगर हमें पता रहेगा वर्किंग तो डेफिनेटली हम लोग ट्रैक कर सकते हैं, हम लोग पता कर सकते हैं, कुछ तो हमें मिलेगा इंफॉर्मेशन, राइट। तो ये हमारा नेटवर्किंग प्रोटोकॉल का समझ में आना जरूरी है। तो smtp प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है मेल को सेंड करने के लिए। अब किसी भी, मैंने यहाँ पे बस एग्जांपल के लिए एक मेल सर्वर का एग्जांपल दिया था। अब यहाँ पे मैं smtp का फुल फॉर्म क्या बताऊं, सबको पता होगा, simple mail transfer protocol. And ये प्रोटोकॉल किस लिए रिस्पॉन्सिबल है, send the mail, okay. And POP का वर्क क्या होता है, रिसीव द, हाँ, रिसीविंग मेल, सेंडिंग मेल ये।
Receiving the mail.
और इसमें एक और प्रोटोकॉल होता है imap, ओके, imap. तो imap प्रोटोकॉल भी किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, to receive the email, okay. तो रिसीव करने के लिए
Sir फिर इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, पॉप में और I am I map में?
हम्म, देखो पीओपी भी हमारा मेल रिसीविंग होता है और ये imap भी होता है।
हम्म।
पीओपी जो है ना एक ओल्डर मेल टेक्नोलॉजी है रिसीविंग के लिए, और इसमें क्या होता है कि सिंगल डिवाइस पर क्लाइंट लेवल पर काम होता था, बट imap लेकर आया जब, तो ये मल्टीपल डिवाइसेस पर एक ईमेल को लॉगिन अलाउ किया, right. So these are the differences. And TCP protocols allow you to send TCP packets, okay, TCP packets जैसे कि जो भी आप इंफॉर्मेशन सेंड करते हो, स्मॉल टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन है ना, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल लाइक कि आप अगर एक वेबसाइट से कोई इंफॉर्मेशन एक्सेस करते हो, वेबसाइट से कोई भी इंफॉर्मेशन एक्सेस किया आपने, फॉर एग्जांपल मैंने W W dot Google dot com try किया, जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, मैं यहाँ पे आया और मैंने यहाँ पे डब्ल्यू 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 जो भी है आप लिखते हो, बहुत ज्यादा डब्ल्यू हो गया, W W dot Google dot com ऐसे एंड एंटर किया। अब आपको पता है ये जो पेज है ना, ये किसी सर्वर पर रखा हुआ है और मैंने बस यहाँ पे HTTP प्रोटोकॉल के माध्यम से इंफॉर्मेशन सेंड रिसीव किया और सेंड किया। ओके, तो ये सारा का सारा जो प्रोसेस है ये कहीं ना कहीं पैकेट के फॉर्मेट में सेंड होता है हमारे तरफ से और फिर उधर से वो पैकेट रिसीव होता है। तो ये जो पैकेट सेंड और रिसीव होता है ना, ये टीसीपी यूडीपी टाइप के पैकेट्स होते हैं, राइट। तो टीसीपी पैकेट्स क्या होता है, यूडीपी पैकेट्स क्या होता है, अगर मैं यहाँ पे बताऊं तो टीसीपी पैकेट जो होता है ना, ये सिक्योर पैकेट होता है, स्मॉल इंफॉर्मेशन के लिए होता है। एंड जो टीसीपी पैकेट होता है ये एक्नॉलेजमेंट आपको प्रोवाइड करता है। ओके, और भी यहाँ पे बोल सकते हो कि ये स्लो होता है। जो टीसीपी पैकेट्स होते हैं ये क्या होते हैं, स्लो होते हैं और इस तरीके से वर्क करते हैं। बट यूजर डेटाग्राम प्रोटोकॉल्स जो होता है ये भी पैकेट सेंड करने के लिए होता है, पैकेट सेंडिंग के लिए, पैकेट सेंडिंग प्रोसेस या help to send the packet. तो इसको आप समझ जाओ। एंड ये क्या होता है, काफी फास्ट कम्युनिकेशन या ट्रांसमिशन के लिए होता है, हाई या बिग इंफॉर्मेशन फास्ट होता है। पहले अनएक्नॉलेज, मतलब यहाँ पे किसी भी तरीके का एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलता, पैकेट का सक्सेसफुल होना नहीं होना ये सब। एंड मतलब कि लेस सिक्योर, ये क्या होता है इन कंपेयर ऑफ टीसीपी, ये एक लेस सिक्योर प्रोटोकॉल होता है। तो अनएक्नॉलेज में यहाँ पे मेंशन कर दिया, लेस सिक्योर मेंशन कर देता हूँ। And one more thing, high data communication या transmission, sorry, less secure and transmission like video streaming, video streaming ऐसे मैंने मेंशन किया, समझ में आया? तो ये प्रोटोकॉल्स है, इस तरीके का अगर कोई भी आ, मतलब प्रोटोकॉल्स आपके उसमें है, जो भी आप एनालिसिस कर रहे हो, वल्नरेबिलिटी चेक कर रहे हो, तो एटलीस्ट पता हो जाएगा कि आपको किस तरीके का मैसेज हमें आया हुआ है। अगर मैं यहाँ पे एक छोटा सा सेटअप करूँ, फॉर एग्जाम्पल कि मैंने यहाँ पे एक सर्वर लगाया, ओके, आपकी कंपनी में ऐसे एक सर्वर है और इस सर्वर को बहुत सारे क्लाइंट क्या कर रहे हैं, एक्सेस कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पे ये एक्सेस कर रहे हैं और एक स्विच के माध्यम से इस सर्वर को एक्सेस कर रहे हैं और मैंने यहाँ पे कुछ क्लाइंट्स को भी ऐड कर दिया, like these are the clients. Okay, अब ये सारे क्लाइंट्स क्या कर रहे हैं, आपके इस सर्वर को एक्सेस कर रहे हैं with the help of, uh, any network media like wired, wireless, किसी भी तरीके से। और ये हमारा एक जो सर्वर है, ये कोई भी वेब सर्वर है, डीएचसीपी सर्वर है, कोई भी सर्वर हो सकता है। ओके, तो मैं यहाँ पे आता हूँ इसकी सर्विसेज में और मैं यहाँ पे http सर्वर को लॉगिन कर देता हूँ। अब http मैंने यहाँ पे इनेबल कर दिया और मैं यहाँ पे इसका इंडेक्स जो है थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। कलर जो है ब्लू, तो मैं इसको, ये थोड़ा सा वेब डिजाइनिंग कोडिंग और इसमें आ जाता है, ये बना बनाया पैकेट्स है, हम चेक कर लेते हैं बस। यहाँ पे जो लिखा हो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सीखो लाइव डॉट कॉम, अपने वेबसाइट का नाम ऐसे कुछ करके। और इसका जो फॉन्ट है टू है तो मैं इसको फोर कर देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा रहेगा। वेलकम टू, अब ये जो पूरा का पूरा लिखा हुआ है इसको मैं मेंशन कर देता हूँ, सीखो लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग एंड ऐसे करके एजुकेशन, और मैंने डॉट लगाया एंड देन इसको सेव कर दिया। अब यहाँ पे एक सर्वर मैंने बना दिया और वो भी कौन सा, http। अब इसका जो कॉन्फ़िगरेशन है फास्ट इथरनेट पर इस सर्वर की आईपी हम दे देते हैं टेन जीरो जीरो, मान लिया टेन मैंने कर दिया। ओके, ऐसे सर्वर बना हुआ है। एक एक पैकेट्स को मैं आपको ट्रैक करके दिखा रहा हूँ। ओके, तो ये हमारा हो गया ten zero zero ten, ten zero zero ten. और अब हम लोग आ जाते हैं किसी भी क्लाइंट मशीन पर और इसको आईपी देते हैं। आईपी देने के लिए फास्ट इथरनेट आप यूज करो या कॉन्फ़िगरेशन में यही फास्ट इथरनेट ही है, ten zero zero twenty and done. और इसको आप क्लोज करो, आ जाओ वेब ब्राउजर पर। आप अपनी वेबसाइट से जब रिक्वेस्ट करते हो, फॉर एग्जांपल अब ये यूजर क्या करेगा, इस वेब सर्वर को एक्सेस करेगा। एक्सेस करने के लिए मैंने यहाँ पे कौन सी प्रोटोकॉल इस्तेमाल किया है, आप देखना ध्यान से। यहाँ पे कौन सा अभी http सर्विस चल रहा है, http या https। http https में डिफरेंस यही है कि http जो है इनसिक्योर वेबसाइट होती है, इसमें जो भी इंफॉर्मेशन आप इनपुट देते हो वो क्लियर टेक्स्ट में हमारे सर्वर तक पहुंचता है और बीच में हैकर अटैकर बहुत आसानी से उस इंफॉर्मेशन को हैक कर लेगा। यानी कि अगर http इंफॉर्मेशन से मैं यहाँ पे लॉग इन करता हूँ इस पर्टिकुलर यूजर से और बीच में ये सब हैकर अटैकर या कोई भी है तो बहुत आसानी से हमारे पैकेट को कैप्चर कर सकता है। बट अगर मैंने यही सर्विस https पे लॉगिन किया ना, तो ये क्या करेगा, सिक्योर जोन में लेकर जाएगा। ओके, जब आप कोई भी वेबसाइट एक्सेस करते हो, यहाँ जैसे यहाँ पे गूगल डॉट कॉम है, तो देखो ये क्या है, एक सिक्योर वेबसाइट है। यहाँ पे देखो कनेक्शन इज सिक्योर, क्योंकि यहाँ पे एसएसएल सर्टिफिकेट लगा हुआ है, राइट। तो ये हर एक वेबसाइट पर लगाया जाता है। कोई ऐसी वेबसाइट जहाँ पे एसएसएल सर्टिफिकेट या ऐसा कुछ नहीं है तो उस वेबसाइट पर विजिट ना करें। जैसे मैंने यहाँ पे सीखो लाइव डॉट कॉम एंटर किया, तो ये हमारा वेबसाइट है और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि ये क्या है, एक सिक्योर वेबसाइट है। ओके, ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे ऐड करूँ, अ, कोई ऐसा वेबसाइट जो कि सिक्योर नहीं है, तो web dot, uh, web mail dot Seekho live dot com, ये मेरा एक लोकल मेल सर्वर है जो कि हमारे सर्वर पर कॉन्फ़िगर है। तो इससे जो भी मैं मेल सेंड और रिसीव करता हूँ, इसका अगर कोई हैक भी कर लेगा तो ये सर्वर मेरे पास है, मैं जब चाहूँगा तब अपने सर्वर में देख लूँगा कि किसने क्या चेंज किया, तो कोई हैक करके किसी को फायदा नहीं। बट ये एक इनसिक्योर मैनर, अगर मैं यहाँ पे जो भी यूजर नेम पासवर्ड ऐड करूँगा, कोई ट्रैफिक मॉनिटर करता है या कोई ट्रैफिक यहाँ पे, अ, सेंड और रिसीव कर के कर जो भी हो रहा है उसको कैप्चर कर रहा है, तो बहुत आसानी से क्लियरली पता कर लेगा कि इसने यूजर नेम और पासवर्ड क्या डाला। Okay, so these are the differences between HTTP and https। Okay, तो इसमें हम लोग ये भी ऐड कर सकते हैं HTTP, यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ HTTP, https। Okay, web access, web access के लिए होता है, वेब कंटेंट एक्सेस के लिए ये भी हमारा होता है, अ, सिक्योर वेब एक्सेस। ओके, सारी प्रोटोकॉल्स ध्यान से समझना। तो अब मैं यहाँ पे एक्सेस कर लेता हूँ इस यूजर से, मैंने H T T P colon slash slash और इसका नाम मैंने लिखा यहाँ पे टेन जीरो जीरो और टेन, राइट। और जैसे मैंने गेट किया, अब यहाँ पे हमारा वेब सर्वर एक्सेस हो गया। ऐसे ही हम लोग वेबसाइट से इंफॉर्मेशन एक्सेस करते हैं। So this is the Seekho live dot com, welcome to Seekho live online training and education. जो भी वेबसाइट का डेटा आप उसको यहाँ से एक्सेस कर सकते हो, यूज कर सकते हो। But this is the insecure panel और इनसिक्योर इन्वायरमेंट। ओके, तो HTTP क्लियर हो गया। अगर मैं यहाँ पे HTTPS एक्सेस करूँ और यहाँ पे पहले तो मैं इसको कर देता हूँ क्लियर, दोबारा से लॉगिन करता हूँ, HTTPS colon slash slash और टेन जीरो जीरो टेन, और मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। अब ये नहीं एक्सेस हो रहा है। ओके, नहीं एक्सेस हो रहा है क्योंकि HTTPS इनेबल ही नहीं है यहाँ पे। अगर मैं यहाँ से इसको ऑफ करूँ और इसको ऑन कर दूँ, अब मैं दोबारा से यहाँ पे आऊँ और गो करूँ, then you can access secure panel. Okay, तो ये हमारा HTTPS है। तो ये जो S यानी कि secure socket, uh, sorry SSL certificate होता है ना, ये आपका अप्लाई किया जाता है कहाँ पर, आपके सर्वर पर। और इस सर्वर पर जो भी हमारा वेब कंटेंट रखा होता है उसको इनक्रिप्टेड वैल्यू में हमारे सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच वो SSL सर्टिफिकेट ट्रेवल कराता है, right. So these are the protocols. And, uh, next, uh, telnet. What is telnet?
Telnet is a remote
Remote login.
remote access protocol. Okay, and it is a terminal based protocol. ये रिमोटली सिर्फ कमांड लाइन पर काम करता है। ओके, अगर आप टेलनेट किसी भी डिवाइस पर इनेबल करते हो तो इसका मतलब है कि इस डिवाइस को रिमोटली आप एक्सेस कर सकते हो, और किसी भी रिमोट डिवाइस को एक्सेस करने के लिए आप telnet, S S H, R D P, different different types की प्रोटोकॉल इनेबल करते हो। तो यहाँ पे टेलनेट क्या होता है कि एक ऐसा कम्युनिकेशन सिस्टम इनेबल कर देता है आपके सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में, ताकि आप रिमोटली किसी भी डिवाइस को एक्सेस कर पाओ। लेकिन हाँ, टेलनेट एक सिक्योर पैनल नहीं देता। अगर आप टेलनेट पे जाते हो तो डेफिनेटली आपका डेटा हैक हो सकता है। टेलनेट के थ्रू किसी डिवाइस को एक्सेस करते हो तो सेम http का काम हो रहा है समझो। ओके, इसको सिक्योर करने के लिए एस एस एच प्रोटोकॉल है। ओके, तो एस एस एच क्या करता है, आपके कनेक्शन को सिक्योर कर देता है, और ये भी रिमोट एक्सेस प्रोटोकॉल है, terminal based remote access protocol. Okay, ये हमारा हो जाता है। icmp जो होता है, ये हमारा जो होता है इनकमिंग मेल के लिए होता है, sorry not incoming mail, echo message. Okay, यानी कि पिंग मैसेज को चेक करने के लिए या हेलो मैसेज सेंड करने के लिए होता है। पिंग और हेलो मैसेज icmp पैकेट कहलाता है। जो पिंग मैसेज आप सेंड करते हो ना एक दूसरे डिवाइस को आप पिंग करते हो, राइट। जैसे कि मैं यहाँ पे आया और ये मैं एक्सेस कर रहा हूँ, ठीक है, अभी कमांड प्रॉम्प्ट खोलता हूँ, पिंग मैं लिखता हूँ टेन जीरो जीरो टेन मैंने यहाँ पे किया, एंटर किया, तो ये देखो पिंग मैसेज जा रहा है। तो इन सभी चीजों को अब मॉनिटर कैसे करेंगे? आपने अभी देखा कि मैंने यहाँ पे बताया टीसीपी, यूडीपी ऐसे कुछ करके। तो अगर मैं सबसे पहले यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे एक सिमुलेटर ऑन करता हूँ, ओके, और सिमुलेटर में मैंने यहाँ पे क्या किया, कमांड प्रॉम्प्ट खोला और मैंने यहाँ पे लिखा पिंग स्पेस ये। अब पिंग क्या करता है, मैंने बोला icmp मैसेज जो होता है वो पिंग मैसेज होता है या हेलो मैसेज होता है। आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये सोर्स है और ये हमारा डेस्टिनेशन है, इसको मैं पिंग मैसेज सेंड कर रहा हूँ और पिंग मैसेज सेंड करने का ये तरीका है। और जैसे ही मैंने यहाँ पे एंटर किया, सी मैंने यहाँ पे एंटर किया, अब यहाँ पे देखो एक मैसेज जनरेट हुआ, आप देख सकते हो यहाँ पे, और ये हमारा पीसी वन से जनरेट, पीसी जीरो से icmp मैसेज जनरेट हुआ। क्लियर?
और जब आप नेक्स्ट इसको फॉरवर्ड करोगे तो ये क्या मैसेज लेकर जा रहा है, आईसीएमपी मैसेज है। आप इसको भी चेक करके देख सकते हो, this is the ICMP message, और ये किस डेटा से कहाँ से कैसे जा रहा है ये सब दिखा रहा है, इथरनेट हेडर और ये सब होता है। Okay, and these are the source and destination details. Okay, तो ये सारी डिटेल्स हैं। आईसीएमपी पैकेट से यहाँ पे मैसेज है और ये पिंग मैसेज को बोला जाता है। तो आपने इतना देख लिया, जैसे ही आगे फॉरवर्ड होगा ये आ गया, आगे भी आईसीएमपी है, नेक्स्ट आईसीएमपी है। लेकिन मैं अभी यहाँ पे आता हूँ और इसको क्लोज कर देता हूँ और मैं यहाँ पे वेब सर्वर पे आता हूँ और मैं यहाँ पे लिखता हूँ H T T P S colon slash slash. अब कौन सा मैसेज यहाँ पे जनरेट होगा, टीसीपी यूडीपी, राइट। जैसे मैंने गो किया, अभी देखो यहाँ पे क्या आ गया,
वेब सीरीज का हम्म वेब है ये वेब से
वेब सर्वर। तो वेब सर्वर में टीसीपी यूडीपी से इंफॉर्मेशन सेंड और रिसीव होता है। और यहाँ पे देखो हमारा लेयर सेवन http हमारा जो होता है ना, वो लेयर सेवन पर वर्क करता है, बताया गया होगा वो एसआई मॉडल में आपको। तो http सेवन लेयर पे है, तो यहाँ पे हमारा सेवन लेयर वर्क कर रहा है। आप देख सकते हो टीसीपी पैकेट है हमारा। अगर यही वीडियो कॉलिंग ऐसा कुछ होता तो हमारा क्या होता,
यूडीपी।
यूडीपी।
यूडीपी और ऐसे होता। आगे का मैसेज अगर देखोगे तो again TCP packet, okay, ICMP packet भी जा रहा है, जो एक मैसेज और मैंने नहीं सेंड किया था वो भी है, again TCP, again TCP, again HTTPS से फाइनली आपका ये वेरिफिकेशन हुआ। और इस पे अगर आप क्लिक करोगे so this is the seven layers of protocol, seven layer protocol HTTP।
तो ये क्या होता है लेयर्स?
ये वो एसआई मॉडल्स होते हैं, है ना, किसी भी पैकेट फ्लो को चेक करने के लिए होता है, लेयर वन टू थ्री फोर ऐसे होते हैं। अभी मैं एक डेटा सेंड कर देता हूँ, आप चेक कर लेना, वो एसआई मॉडल नहीं पता तो ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, पूरा का पूरा एक मॉनिटरिंग हो गया कि हाँ कौन सी प्रोटोकॉल्स कैसे वर्क कर रही है। और एग्जैक्टली आपने देखा कि जब भी हम सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं तो ऐसे वर्क हो रहा होता है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है? ओके,
Yes sir.
ये हो गया हमारा। ये सिर्फ ध्यान से समझना, सिक्योरिटी एनालिसिस मतलब कि जैसे नहीं होता है कि इंटेलिजेंस कितना है आप किसी भी पर्टिकुलर वर्क इन्वायरमेंट को लेकर, यहीं से आपका ट्रेनिंग स्टार्ट होता है। तो थोड़ा सा फोकस करना कि कैसे चीजें समझ में आ रही हैं। आप एक कंपनी में जा रहे हो, आप वहाँ पे दस कंप्यूटर हैं, उनके सिक्योरिटी या उनके जो वल्नरेबिलिटीज है टेस्ट करोगे तो कैसे आप यही सब चेक करोगे ना, एच टी टी पी एस है कि एच टी टी पी हमारा वेब सर्वर कहीं एस एस एल सर्टिफाइड तो नहीं, मतलब ऐसा सर्टिफाइड लिस्ट तो नहीं है, है ना, सर्टिफाइड तो है ना, या जो भी हमारा इंक्रिप्शन है वो टेलनेट का है या एस एस एच का रिमोट के लिए, सब कुछ आप चेक करना ऐसे स्टार्ट करेंगे, राइट।
तो ये सब हमें पता चल गया। एंड then हमारा डीएचसीपी होता है, डीएचसीपी प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है dynamic
Dynamic host.
IP allocation के लिए, राइट।
हम्म।
यानी कि एक नेटवर्क में आपके पास 200 कंप्यूटर हैं, जैसे इतने सारे पीसी हैं।
हम्म।
अब इन सभी पीसी को अगर मैं, मैं इस सर्वर को एक्सेस कर रहा हूँ और इस पे मुझे क्या करना है, आईपी प्रोवाइड करना था, तो मैं यहाँ पे आया, फिर आईपी दिया, फिर उसको एक्सेस कर रहा हूँ। बट अगर मैं, हमारे पास सर्वर है या राउटर है जिस पे हम सर्वर बना सकते हैं डीएचसीपी टाइप का, तो डेफिनेटली हम यहाँ पे आएँगे। अब यहाँ पे डीएचसीपी ऑप्शन है तो डीएचसीपी में हम क्या करेंगे, एक पूल बना लेंगे या जो भी यहाँ पे बना हुआ है इसको सेलेक्ट करेंगे, पूल का नाम देंगे, डिफॉल्ट गेटवे 10.0.0 मान लिया 1 दे दिया या सिंपल, ठीक है। इस पूल को हम हटाते हैं एक मिनट के लिए, दोबारा से आते हैं डीएचसीपी पर और मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ऐड करता हूँ, पूल नेम मैंने दे दिया, पूल नेम एक दे देता हूँ सीखो, ओके, एक नया पूल, और पूल का यहाँ पे गेटवे 10.0.0.1, डीएनएस सर्वर मेरा ही सर्वर है जो कि 10.0.0.10, ऐसे सेटअप करते हैं कंपनी के अंदर सर्वर पर। तो स्टार्ट आईपी 10.0.0.100 से लेकर मैं यहाँ पे 100 दे देता हूँ, लाइक 100 100, और ये इतना सबनेट मास्क है, ये 50 यूजर को आईपी देगा। टीएफटीपी सर्वर भी बनाना है तो 10.0.0.10 अपना ही सर्वर टीएफटीपी सर्वर बना दो। डब्ल्यूएलसी एड्रेस है तो दो, नहीं तो फिर आप सिंपल क्या करो, ऐड कर दो एंड देन फाइनली डीएचसीपी को ऑन कर दो। अब देखो मैंने एक ये बनाकर ऑन कर दिया, इसको सेव कर दिया, ओके। अब अगर मैं इन सभी क्लाइंट मशीन पर आता हूँ और डेस्कटॉप पर आईपी पर और मैं डीएचसीपी रिक्वेस्ट करूँ तो अब मुझे यहाँ पे आईपी देने की जरूरत नहीं है, ओके। आईपी वर्जन 4 यहाँ पे 10.0.0.1 मिल गया, ये सब ओके। एक बार फिर से रिक्वेस्ट लेते हैं, 10.0.0.1 क्यों इसको दे रहा है, तो हम लोग यहाँ पे जैसा स्कोप या डीएचसीपी डिटेल्स कॉन्फ़िगर किए होंगे वैसे ये मिलेगा। तो डिफॉल्ट गेटवे 10.0.0.1 है, ये है 10.0.0.100 से आईपी देना स्टार्ट करेगा, ओके। तो ये सारा है this one, okay and save, और बस बाकी के सभी क्लाइंट पर आप वन बाय वन करके आएँगे और यहाँ पे अपना स्टैटिक आईपी हटाकर डीएचसीपी से रिक्वेस्ट लो, डीएचसीपी के अकॉर्डिंग यहाँ पे सारी आईपी मिल जाएगी, असाइंड सक्सेसफुल। बट यहाँ पे अभी थोड़ा डिफरेंट नेटवर्क आ रहा है, 10.0.0.2 यहाँ पे मिला ऐसे। तो बाय डिफॉल्ट हमारा यहाँ पे ये वाला जो पूल है ना, ये दूसरा वाला काम कर रहा है, this is the default setting issue. तो हम लोग अगर अपना वाला यहाँ से रिमूव कर देते हैं, इसी में चेंजेस कर दें, लाइक 10.0.0.1 और मैं 10.0.0.100 कर देता हूँ एंड यहाँ पे 50 क्लाइंट्स को आईपी, टीएफटीपी सर्वर 10.0.0.10 ऐसे, और इसको मैंने कर दिया सेव, ये पूरा चेंज हो गया। एंड जस्ट इसको एक बार ऑन ऑफ कर लो, अब ये इशू नहीं आएगा क्योंकि एक नेटवर्क में दो डीएचसीपी नहीं आप चला सकते, ओके, वहाँ पे इशू हो जाता है। तो अब देखो यहाँ पे 100 मिल गया, सबनेट मास्क, गेटवे, ओके।
तो अब हमें आईपी नहीं असाइन करनी है, सभी को हम ऐसे करते चले जाएंगे, सभी को आईपी मिलती चली जाएगी। डीएचसीपी अब देखो इसको हंड्रेड वन मिलेगा, गेटवे भी मिल गया, ओके, सब कुछ ऐसे। So this is the DHCP function. तो हम लोग डीएचसीपी सर्वर में क्या करते हैं, डायनेमिक आईपी एलोकेशन का काम करते हैं। कभी रिमोट डेस्कटॉप सर्विस आपने इनेबल किया होगा तो ये सर्विस होती है रिमोट डेस्कटॉप। इसमें क्या होता है कि किसी भी विंडोज या ग्राफिकल इन्वायरमेंट में आप रिमोटली किसी पीसी को एक्सेस कर सकते हो, ओके। तो इसमें क्या होता है कि सिंपल आप विंडो आर लिखते हो M S T S C, और बस आपको यहाँ पे ऐसे आना है, दूसरे कंप्यूटर की आईपी डाल के कनेक्ट कर देना, यूजर नेम पासवर्ड है। तो रिमोट डेस्कटॉप, HTTP, https, ये सारी चीजें आपने देखा। And these are the networking protocols. And इसके अलावा भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के नेटवर्किंग प्रोटोकॉल्स होते हैं, बहुत सारी प्रोटोकॉल्स हैं, है ना, आप जितना भी काउंट कर लें कम ही है। तो ये हमारा working concept for networking protocols रहा। किसी को कोई इशू? क्लाइंट सर्वर मॉडल आपने देख लिया, टीसीपी, यूडीपी, एचटीटीपी देख लिया।
सर ये डीएचसीपी का कॉन्सेप्ट एक बार फिर से बता देंगे।
डीएचसीपी मतलब डायनेमिक आईपी प्रोवाइड करने के लिए होता है, ठीक है। कोई एक सर्वर सेटअप कर दिया जाता है कंपनी, हाँ,
यस सर वो पता है मुझे। सर मैं ये बो, बोल रहा हूँ कि जैसे ये कमांड के थ्रू हम एग्जीक्यूट नहीं कर सकते इसे।
ये चाहे जैसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, ओके। आप गूगल करना देखना, बहुत सारे ऐसे ट्यूटोरियल से टॉपिक होंगे जो कॉन्फ़िगरेशन पार्ट होगा।
ओके ओके।
सर्वर लेवल पे जब आप पढ़ रहे होंगे तो उसमें सब इंजीनियर्स को बताया जाता है कि कैसे सर्वर सेटअप होता है, राइट।
यस सर।
सर ये हम लोग कैसे प्रैक्टिस कर सकेंगे?
और सर अभी जो आपने ये।
सर्वर वगैरह पे प्रैक्टिस कर सकेंगे आप।
ये जो भी आपने एस एम पी टी जैसे सेंड द मेल पॉप सब जो भी प्रोटोकॉल बनाए हैं, ये हम कैसे कर पाएंगे सर?
हम्म,
ये जैसे आपने ये जो पीछे हमारे को बनाया सब बताया।
अगर खुद का smtp सर्वर या मेल सर्वर बनाना है तो इसके लिए एक्सचेंज सर्वर का एक सिलेबस है, एक्सचेंज सर्वर का एक ऑपरेटिंग सिस्टम आता है, आप उसको यूज कर सकते हो इसको बनाने के लिए, ठीक है। http सर्वर पे काम करना है तो आईआईएस की सर्विस या वेब सर्वर आप पढ़ सकते हो, ओके। अगर आपको डीएचसीपी जाना है तो डीएचसीपी आपके राउटर पर भी इनेबल होता है, स्विच पर भी इनेबल होता है, आपके सर्वर पर भी इनेबल होता है, ओके। तो जब आप सीसीएनए वगैरह में पढ़ रहे होंगे तो वहां पे आपको, अ, इन सब पे इनेबल करना बताया जाता हो, होगा। जो एमसीएस या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर टीम होती है वो इस पर काम करेगी, राइट। तो आप अभी कॉम्पटिया पढ़ रहे हो ना, सिक्योरिटी का पार्ट पढ़ रहे हो, आप सर्वर बनाना तो नहीं पढ़ रहे हो ना। आपको चेक करना है कि कौन सी प्रोटोकॉल से क्या होता है, राइट।
Yes yes.
तो ये वो ध्यान देंगे, है ना। एडमिनिस्ट्रेटर लेवल पे पढ़ाई करनी है, then you can join server level training और CCNA system, sorry network admin based training, okay. ये सारी चीजें होती है। तो हर एक का एक स्पेसिफाइड एरिया होता है ना, आप ऐसे नहीं कि एक कोर्स में सारी चीजें बनाना सीख जाओगे, ऐसा नहीं होता है।
नहीं नहीं सर, अ, जैसे अभी आपने ये पीछे जैसे आपने ट्राई करके दिखाया हमारे को कि ये सर्वर पे था।
ये बस समझाने के लिए, इसको प्रैक्टिस नहीं करना आप लोग, और ये चीज इंडस्ट्री में नहीं काम करेगा।
अच्छा सर, अच्छा।
अब इंडस्ट्री में ऐसे थोड़ी ना होगा कि यहाँ जाओगे HTTP बना ये इनेबल कर लोगे, ये बस समझाने के लिए, आप इसमें प्रैक्टिस करके कुछ समझ नहीं पाएंगे। बट आपको बस अभी इतना देखना है कि डीएचसीपी जब मैंने एक सर्वर पे इनेबल किया तो ऑटोमेटिक इन सबको आईपी मिल रही है, बस ये समझ।
Yes yes sir, yes sir.
Okay,
Sir MCSA का I know कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का है, मुझे पता है सर, आपने मैंने किया आपके साथ पहले वाला कोर्स, लेकिन मेरे को लगा कि हम लोग इसकी भी कुछ प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो just that's why I am asking.
हाँ, हम्म हम्म, नहीं नहीं नहीं, जैसे उसमें डीएचसीपी रोल इंस्टॉल किया, पूल बना दिया, ऐड हो, है ना, तो बस वो वर्क में कर रहा है, कंपनी के अंदर आपका सर्वर लगा है, काम कर रहा है।
हाँ किया था सर, यस डीएनएस किया था, डीएचसीपी किया था सर.
अब मान लिया कि डीएचसीपी स्पूफिंग होती है, आगे पढ़ाया जाएगा, डीएचसीपी स्पूफ होता है, आईपी स्पूफ होता है, मैक स्पूफ होता है, तो एग्जैक्टली कैसे पता करोगे, तो ये पता होना चाहिए ना डीएचसीपी एग्जैक्टली करता क्या है। तो अब आपको पता चल गया कि सारे कंप्यूटर्स को ऑटोमेटिक आईपी प्रोवाइड करता है। तो जब आगे मैं डीएचसीपी स्पूफ या ये सब पढ़ाऊंगा, है ना, कि क्लोनिंग कैसे क्या है, कैसे वर्क कर रहा है, फ्लडिंग कैसे करी जा रही है, तो एग्जैक्टली आप पता कर पाओगे कि अच्छा ऐसे होता है, इसलिए डीएचसीपी का ये वल्नरेबिलिटी है।
Yes sir.
ओके, तो आगे पता चलेगा। प्रैक्टिस नहीं करना है, ये जो प्रैक्टिस करनी है वो मैं आपको लैब सेटअप कराऊंगा, दिखाऊंगा, उसके लिए लाइनक्स ये सब इंस्टॉल कराऊंगा आगे, ठीक है।
Okay okay sir.
हम्म, तो ये हमारा हुआ। एंड then next हम लोग अगर यहाँ पे देखें तो एनआईसी कार्ड का एक डिटेल्स ले लेते हैं कि अभी आपने देखा कि यहाँ पे जो भी मैंने आईपी दिया, ये यहाँ पे जो भी आईपी दिया, ये दोनों आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं। ओके, इवन देन मैं अपने कंप्यूटर पे इंटरनेट चला पा रहा हूँ, कैसे, क्या मतलब यहाँ पे पॉसिबिलिटीज है, कैसे मैं चला पा रहा हूँ। तो अगर मैं यहाँ पे एनआईसी का एक डेटा यहाँ पे ऐड करता हूँ, तो एनआईसी स्टैंड फॉर होता है network
Identity interface card.
interface card. Simple ये कार्ड होता है। अगर मैं इसका दिखाऊं, हमारे कंप्यूटर पर ये लगा होता है एनआईसी कार्ड्स, और ये वायर्ड वायरलेस दोनों तरीके के अवेलेबल होते हैं, है ना। जैसे ये देखो, ये वायरलेस है और ये हमारा, ये सब जिसमें लैन केबल लगता है, ये हमारा वायर्ड है। ओके, तो कोई भी यहाँ पे जैसे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड ऑलरेडी मैं एक ले लेता हूँ यहाँ से, एक ये वाला ऐड कर देते हैं ऐसे समझने के लिए। तो ये जो हमारा कार्ड है ये एक वायर्ड कार्ड है। ओके, इसमें क्या होता है कि आप यहाँ पे देखो लैन पोर्ट या लैन कनेक्टिविटी के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। Okay, this is the LAN port. Okay, जो हम आईपी असाइन करते हैं वो इसी कार्ड पर असाइन करते हैं, लैन पोर्ट। और यहाँ पे जो कनेक्टर इस्तेमाल किया गया है वो कौन सा है, आरजे फोर फाइव। ओके, ये आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर्स पर लैन केबल के माध्यम से आप इस पे इंटरफेस देते हो और इस पे एक आईपी असाइन कर देते हो और आप इंटरनेट एक्सेस कर पाते हो। ओके, तो इसको बोला जाता है NIC card. This is the wire wired NIC card.
वायर्ड एनआईसी। और इस एनआईसी कार्ड पर क्या करते हो आप, असाइन करते हो दो कंपोनेंट्स। पहला कंपोनेंट हमारा क्या होता है, कंपोनेंट वन आईपी एड्रेस, पहले मैक होता है, okay, MAC address, and second thing इस पे क्या होता है, आईपी एड्रेस, यानी कि फिजिकल एंड लॉजिकल एड्रेस आपके इसी कार्ड पर असाइन होता है। अभी मैंने यहाँ पे जो आईपी दिया ना, इस पीसी पर आए हम यहाँ पे, और कॉन्फ़िगरेशन में देखो फास्ट इथरनेट पोर्ट है ना, इस पे मैंने एक आईपी दिया हुआ है। तो ये कैसे, क्योंकि हमारे सिस्टम पर कार्ड लगा हुआ है। आप इसमें देखोगे फिजिकल कंपोनेंट में तो आपके पीसी पर भी ऐसे कार्ड लगे होंगे, देख रहे हो यहाँ पे ये वाला card, this is the LAN port या आरजे फोर्टी फाइव पोर्ट, ओके, या एनआईसी कार्ड। इस पर हमारा आईपी एड्रेस असाइन होता है और इस पे मैक एड्रेस होता है। आप देखो इसका मैक एड्रेस भी होगा, configuration fast ethernet, so this is the MAC address, okay. ये आपका क्या होता है, परमानेंट एड्रेस होता है। No one can change और make a unique MAC address, okay. कोई भी ऐसा नहीं है कि आप बना लो एक यूनिक और मैक एड्रेस, ऐसा आप चेंज नहीं कर सकते, यूनिकनेस नहीं ला सकते। अगर मैक एड्रेस आप चेंज कर सकते हो, क्लोन कर सकते हो किसी का, तो आप बस कॉपी करके टेम्परेरली क्रिएट कर सकते हो, just for manipulate the networks owner. जैसे कि आप नेटवर्क्स के जो भी ओनर हैं, एसपीज है, ये जिस वेंडर से आप इस्तेमाल करो, इन सब चीजों को बस मैनिपुलेट करने के लिए, सिंपल थोड़ा सा भटकाने के लिए, बट आप इसको परमानेंटली चेंज नहीं कर सकते। जैसे कि ग्लोबल लेवल पर आप उसको आइडेंटिफाई नहीं करा सकते। क्लियर? इस कार्ड से या इस पर्टिकुलर मैक एड्रेस से हमें पता चलता है किसी भी कंप्यूटर का फिजिकल लोकेशन कि कहाँ से वो इंटरनेट एक्सेस कर रहा है। अगर इस मैक एड्रेस को आप कॉपी करते हो और वेबसाइट पे आप यहाँ पे टाइप करो vendor lookup, see vendor lookup, and यहाँ पे पहली वेबसाइट, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स होंगी, और अपना मैक एड्रेस यहाँ पे जब पेस्ट करोगे तो ये बता देगा किस कंपनी का एनआईसी कार्ड आपका है, क्योंकि ये एक यूनिक एड्रेस है। ओके, इस नंबर को कोई और नहीं बना सकता, ये सिस्को ने रजिस्टर कर दिया है, राइट। कोई और बनाएगा तो यहाँ पे आगे पीछे कर सकता है, बट सेम नहीं बना सकता। This is the unique address. आप अपने कंप्यूटर सिस्टम पर इस एड्रेस को पता करने के लिए क्या कर सकते हो, you can use get MAC. Okay, this command will help you to find the MAC address for your PC NICs. अगर आपके कंप्यूटर सिस्टम पर 10 एनआईसी कार्ड है तो उन 10 का 10 एनआईसी कार्ड का यहाँ पे मैक एड्रेस दिखा देगा। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, पूरा तो एड्रेस नहीं दिखा सकता, but you can see this is the address. मेरे कंप्यूटर पे 6 एड्रेसेस दिख रहे हैं। ओके, आप देख रहे हो 1 2 3 4 5 6, तो 6 एनआईसी कार्ड हमारे कंप्यूटर पे होगा। ओके, चाहे वो फिजिकल हो चाहे वर्चुअल हो।
तो
ओके,
Yes, sir. Sir, this command is also used in the server to check the MAC uh, address. Get MAC.
Yes, in server, in Windows environment आप चेक कर सकते हो।
Okay.
ओके,
Okay, get MAC.
तो अगर मान लिया कि विंडोज है, अच्छा इसको भी मैं आइडेंटिफाई कर देता हूँ।
Okay.
विंडोज के लिए आप क्या कर सकते हो, गेट मैक है, okay, and IP config, IP config space slash all, आप कमांड प्रॉम्प्ट पे टाइप करोगे तो इन दोनों से आपको मिलेगा। Okay, and one more thing कि अगर आप लाइनक्स मशीन पर हैं तो इफ कॉन्फ़िग लिखेंगे तभी आपको मिल जाएगा।
तो सर फिर मैक एड्रेस भी हैक हो सकता है?
फॉर लिनक्स mac address hack नहीं होता है, स्पूफ या क्लोन होता है। उसको हैक ही बोलेंगे बट इसको स्पूफ या क्लोन बोलेंगे। ओके, जैसे कि तुम्हारे mac address को मैंने अपने कंप्यूटर का एनआईसी कार्ड या टेम्परेरी एड्रेस बना दिया। अब जब कोई उसको ट्रैक करेगा तो हमारा नहीं दिखेगा, है ना, जब तक कि उसका डेप्थ स्कैनिंग एन्यूमरेशन नहीं करेगा तब तक वो मेरा नहीं मिलेगा।
हम्म।
तो ऊपर ऊपर से नहीं होता, मैनिपुलेट किया मैं गुमराह करने के लिए, भटकाने के लिए।
हम्म, ओके सर।
ऐसे किसी का भी आईपी क्लोन कर सकते हो, पूरी एआरपी टेबल क्लोन कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, हम लोग आगे डिस्कस करेंगे।
हम्म।
ओके, ये सारी चीजें हैं। तो ये कुछ mac address वगैरह का ये है। तो आईपी एड्रेस हमारा ये जो होता है हमारा फिजिकल एड्रेस होता है, this is the physical address, और ये एक यूनिक एड्रेस होता है एंड इसको बोल सकते हैं कि ये 12 डिजिट का एड्रेस होता है। ओके, 12 डिजिट और 48 बिट का ये एड्रेस होता है और हमारे एनआईसी कार्ड पर होता है। आईपी एड्रेस हमारा IPv4 और v6 होता है, डेसिमल और हेक्साडेसिमल नंबर में होता है। ये 32 बिट या 128 बिट का हमारे कंप्यूटर या इस पर्टिकुलर एनआईसी कार्ड पर असाइन किया जाता है। ओके, एनआईसी कार्ड मैन्युफैक्चर के समय एक और कंपोनेंट इसमें हो जाता है जो कि लूप बैक टेस्टिंग के लिए, यानी कि आप अपने एनआईसी कार्ड पर चाहे नेटवर्क में हो या ना हो, एक एड्रेस 127001 से लेकर आपका एड्रेस हो जाता है 127.255 255 255, ये एड्रेस पूरा का पूरा लूप बैक के लिए रजिस्टर्ड है। Okay, registered for loop back. Okay, तो इसमें क्या होता है कि ये एड्रेस आपका अपने खुद के एनआईसी कार्ड को टेस्ट करने के लिए, ओके, चेक करने के लिए, अपने खुद के पीसी पर नेटवर्किंग के लिए ये इस्तेमाल होता है। ये किसी दूसरे कंप्यूटर से ये एड्रेसेस पिंग नहीं करते हैं। हमने सुना होगा लूप बैक एड्रेस रिजर्व होता है। ओके, तो ये हमेशा होता है। आप कभी भी अपने कंप्यूटर सिस्टम पर इंटरनेट हटा देंगे, डिस्कनेक्ट कर देंगे, वाईफाई भी डिस्कनेक्ट कर देंगे, कुछ भी नहीं होगा, तब भी आप यहाँ पे टाइप करके पिंग स्पेस 127001 से रिप्लाई लोगे आएगा। इवन देन 12700, अ, से लेकर अगर आप 127.0.0.25 या जो भी आप रिप्लाई लोगे सभी से आएगा, क्योंकि पूरा ये रेंज होता है, right, this is the range. तो ये हमारा हो जाता है। तो एनआईसी कार्ड ऐसे कुछ वर्क कर रहा होता है। वायरलेस एनआईसी कार्ड का जो डेटा होता है, आपने देखा यहाँ पे कि वायरलेस हमारा कुछ एंटीना वगैरह लगा होता है, रेडियो फ्रिक्वेंसी के माध्यम से ये काम करता है। और वायरलेस जो होता है ना, ये काफी स्लो भी वर्क करता है, क्योंकि वायर्ड टेक्नोलॉजी हमेशा क्या होता है, पावरफुल होता है, फास्ट होता है, लॉन्ग डिस्टेंस को कवर करता है। ओके, ये वाला कार्ड, क्योंकि लैन केबल को आप 80-80 किलोमीटर तक, जैसे कि फाइबर ऑप्टिक कनेक्शन और इन सब चीजों में लेकर जा सकते हो, बट इसमें आपका मैक्सिमम एक एरिया होता है कितने दूर तक ही लेकर जा सकते हैं। एक अगर होम वाईफाई की बात करें तो मैक्सिमम थर्टी फीट का एरिया कवर कर सकते हो। वाई मैक्स की बात करें तो सेवेंटी फाइव माइल्स का एरिया और फिफ्टी टू सेवेंटी फाइव माइल्स तक मैक्सिमम कवर होता है। तो एक, एक सिटी के लिए हो सकता है, बट अगर मोर देन दिस चाहिए नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर तो आपको थोड़ा सा बड़ा नेटवर्क डिजाइन करना पड़ेगा। और रिलायबल, सिक्योर, ये सब कुछ क्या होता है, सब कुछ इसमें आपको मिलता है वायर्ड नेटवर्किंग करने में। अक्सर कंपनियां देखते होंगे कि वायरलेस पर नहीं, वायर्ड नेटवर्किंग करती है जब भी कोर नेटवर्किंग और ऐसा कुछ प्लान होता है। हाँ, लोकल एरिया के लिए दस बीस पचास वाईफाई यूजर को सर्विस देना है तो अभी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सिस्को ने कार्ड या ये सब डिजाइन किया, लाइक डब्ल्यू एल सी को कंट्रोलर बना दिया है, L A P light weight access points बना दिया है, इन सब के थ्रू बड़े नेटवर्क को हैंडल किया जाता है। बट ये तब किया जाए जब इंटरप्राइज लेवल पर आपका काम हो रहा हो, बट हमारे घर पे डब्ल्यू एल सी और लैप लगाने की कोई जरूरत नहीं है, राइट। तो ये एक स्मॉल एरिया के लिए हो सकता है और ये वाइड एरिया के लिए होता है। तो एज पर आवर रिक्वायरमेंट हमारी कंपनी या हमारा जो इंडस्ट्री होता है हम लोग सेटअप करते हैं। तो ये जब एड्रेस दिखे कुछ मैक एड्रेस टाइप का ये सब चीजें, तो आपको पता होना चाहिए कि this is the physical address और ये किस लोकेशन से हमारा इंटरनेट एक्सेस कर रहा है, ये सब पता चल जाता है। क्योंकि ये जो बारह डिजिट होता है ना, ये ऐसे करके होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे मेंशन करूं ए ए, ऐसे मैंने लिखा बस समझने के लिए, बी बी ऐसे करके, सी सी,
अल्फा के न्यूमेरिक भी होता है ना सर इसमें इंक्लूड?
हाँ हाँ चलो आधा मैं न्यूमेरिक कर देता हूँ, वन वन ऐसे, टू टू ऐसे और थ्री थ्री। अब ये जो एड्रेस हो गया, स्टार्टिंग के सिक्स डिजिट जो होता है ना, दिस इज फॉर, ये दो पार्ट में मैंने कर दिया, कलर रेड कर देता हूँ। ये सॉरी, ये जो दो पार्ट मैंने यहाँ पे अलाउ किया ना, ये कहने का मतलब ये है कि सिंपल ये जो फर्स्ट एरिया है जो आपका सिक्स डिजिट का है, ये प्रोवाइड करता है आपके वेंडर डिटेल्स को। ये क्या प्रोवाइड करता है, वेंडर आईडी, डिनो, मतलब ये डिटेल्स प्रोवाइड करता है। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये जो एरिया है ये हमें क्या प्रोवाइड करता है, ये हमारा करंट लोकेशन, फिजिकल लोकेशन, समझ गया? तो ये इससे मिल जाता है। तो ये दो पार्ट में यहाँ पर भी हमारा काम कर रहा होता है। क्लियर है सभी को?
Yes sir.
ओके, तो ये सारी चीजें हैं।
तो एक क्वेश्चन है सर, निक कार्ड का हमारे को जैसे सर्वर पे हमारे को काफी सारे निक कार्ड दिखते हैं, राइट sir?
सो, हम्म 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 मोर देन, जैसे अभी मैंने अपने पीसी पे क्या दिखाया कि छह कार्ड दिखा।
More देन फोर फाइव। हाँ सर, मैक आईडी छः छः कार्ड दिखा है।
हम्म
Sir how we get to know this this NIC card is used NIC card and another is in unused, like some NIC card is showing disable and some NIC card is showing enable mode.
हम्म
हमें कैसे पता लगेगा सर कि वो कौन सा है?
हम्म, तो दो दो तीन तरीके हैं इसको पता करने का।
हाँ सर।
पहले तो आप कमांड प्रॉम्प्ट पे ट्राई कर सकते हो, आईपी कॉन्फ़िग ओके और एंटर। तो यहाँ पे आपके कंप्यूटर पे बस एक कार्ड लगा हुआ है जो कि है एफ जीरो स्लैश जीरो, मतलब एक जीरो नंबर पोर्ट है। ओके, अगर हमारे कंप्यूटर पे more than this NIC card है तो आईपी कॉन्फ़िग इस, इसी से पहले तो पता चल जाएगा। ओके, बट ऑल लिखोगे, हाँ सॉरी आईपी कॉन्फ़िग होगा।
सर इफ कॉन्फ़िग लगा दिया आपने।
अ, तो यहाँ पर मैंने अगर ये ट्राई किया तो भी यहाँ पे एक ही कार्ड दिखा रहे हैं। तो ये दोनों कमांड से आप टर्मिनल पर पता कर सकते हो, फिजिकली पता करना है तो ये तो इस, इसमें क्या चेक करना है, कुछ नहीं। N C P A dot C P L अपना मैक एड्रेस का डिटेल्स देखो, यहाँ पे इतने सारे कार्ड लगे हुए हैं। ओके, तो जो भी वर्किंग है वो इनेबल है, जो भी वर्किंग नहीं है वो डिसेबल या क्रॉस है, मतलब इनेबल है बट वो
जैसे हाँ हाँ सर, अगर मेरा क्वेश्चन है जैसे यहाँ पे ये क्रॉस लगा हुआ है, ठीक है सर, लेकिन यहाँ पे लिखा है नॉट कनेक्टेड, अगर यहाँ पर लिखा है डिसेबल और ये लिखा है अ, ये रेड मार्क भी है, तो सर ये तो हमें समझ में आ गया कि इनेबल्ड है तो ये वर्किंग है, ठीक है सर, यूज में है, लेकिन यहाँ पर ये डिसेबल्ड है लेकिन ये यहाँ पर डिस्कनेक्ट भी है, तो मतलब ये
हम्म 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 हम्म। देखो मैंने यहाँ पे, मैं बता रहा हूँ समझो, ये डिसेबल है मतलब कि ये डिवाइस ऑफ कर दी गई है। ओके, अगर इस पे ये पोर्ट लैन पोर्ट पे अगर कोई कार्ड या केबल भी लगा होगा तो भी ये काम नहीं करेगा।
हाँ।
ओके, ये वर्किंग है और ये कनेक्टेड भी है क्योंकि यहाँ पे ना क्रॉस है ना कुछ है।
हाँ, डिसेबल है क्योंकि
ये भी देखो, ये तीनों वर्किंग है, ये, ये और ये। ओके, यहाँ पे ब्लूटूथ हमारा नॉट कनेक्टेड, मतलब ब्लूटूथ यहाँ पे कनेक्टेड नहीं है, ये अलग कार्ड है, एक ब्लूटूथ कार्ड है।
हम्म।
ये हमारा वीएमवेयर का है, ये भी कनेक्टेड है। इथरनेट अभी क्या है, डिसेबल है, इस पे लैन कार्ड कनेक्ट होगा तो भी काम नहीं करेगा। मैंने कर दिया इनेबल, अब ये चेक करेगा और यहाँ पे बता रहा है कि केबल अनप्लग्ड, केबल नहीं लगा हुआ। अगर केबल लग जाता तो ऐसे ही करके दिखाता है।
ओके, प्लग्ड दिखाता, समझ में आया?
हम्म।
तो ये वर्किंग है।
हाँ।
तो सिंपल यहाँ से पता कर सकते हैं कि कौन सा इनेबल है, डिसेबल है, क्या है, और किस पर क्या आईपी चल रही है, सब कुछ यहाँ से स्टेटस में आपको पता चल जाता है।
सर मानो कि यहाँ पर ये क्रॉस भी दिख रहा है और जैसा आपने अभी दिखाया है यहाँ पे दिख रहा है, बट यहाँ पे लिखा है अनआइडेंटिफायर, और मैंने इसको जाके प्रॉपर्टीज में भी चेक किया।
मतलब आपने वो वर्किंग है, उस पे आईपी भी पड़ी हुई है, बट इंटरनेट नहीं चल रहा है, तब अनआइडेंटिफाइड लिख कर आता है।
हाँ।
तो उसके लिए होता है कि आप अपना आईएसपी से जो कनेक्शन लिए हैं उसकी रेंज में आईपी अपने कंप्यूटर पे दे दें, उसका गेटवे दे दें अपने मॉडम का, डीएनएस अप्लाई कर दें, फिर वो आइडेंटिफाई हो जाएगा, है ना? क्योंकि वो किसी डीएनएस से किसी सर्वर को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा है, तो वो इसलिए लिख कर आ जाता है। ओके, कि हम इस रेंज
सर्वर सर सर्वर पे तो बहुत सारे ऐसे भी निक कार्ड रखे होते हैं जो यूज में नहीं होते हैं।
हाँ, तो वो डिपेंड करता है ना, आप आज नहीं यूज है तो बाद में यूज होगा। जैसे ये हमारे पास एक डिवाइस है, यहाँ पे एक कार्ड लगा हुआ है, अब मैं यहाँ पे और भी कार्ड लगा देता हूँ, दो कार्ड लगा दूँ, दस कार्ड लगा दूँ, इतने सारे स्लॉट्स हैं, किसी को भी मैं हटाकर यहाँ पे मल्टीपल सब कार्ड लगा, तो जिसकी जरूरत है जिस पोर्ट पे हम उस पे इंटरफेस या लैन केबल ऐड करेंगे, उस पे आईपी देंगे, हम अपने नेटवर्क में सर्विस देंगे, राइट? तो डिपेंड कर
हाँ तो सर वही मैं पूछ रही हूँ, अगर किसी निक कार्ड में हम प्रॉपर्टीज में जाके हम चेक करते हैं, अगर वो आईपी नहीं है, उसमें कोई आईपी नहीं दे रखी है, तो मीन वो अनयूज्ड है, राइट सर?
हम्म, मतलब उस पे
अगर वो डिस्क, अगर वो रेड स्टिंग भी है तो वो हमारा किसी काम का नहीं है, क्योंकि हमने उसको किसी से कनेक्ट ही नहीं कर रखा।
हम्म
अगर उसके अंदर आईपी पड़ी है, उसके बाद वो अनप्लग दिखा रहा है और रेड मार्क भी दिखा रहा है, तो मतलब वो यूज में था, बाय मिस्टेक कोई भी सर ग्लिच हुआ सर्वर पे, तो वो ग्लिच की वजह से अनप्लग्ड हो गया।
हम्म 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 हाँ, ये सारे
ऐसे चेक कर सकते हैं ना सर? आईपी से रिलेटेड बहुत से होता है ना।
हम्म, ये सारी चीजें कर सकते हैं। ओके, तो ये रहा हमारा कार्ड और थोड़ा बहुत इन सब चीजों के बारे में, नेटवर्किंग और ये सब।
Okay okay sir.
नेटवर्किंग अलग लगेगा सिक्योरिटी के साथ पढ़ने में, है ना? तो अलग लग रहा होगा क्योंकि इसमें काफी सिक्योरिटी पॉइंट को फोकस करते हम लोग चलेंगे। तो कल हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के टोपोलॉजी के अंदर समझेंगे कि किस तरीके की वल्नरेबिलिटीज और क्या चीजें होती हैं, और फिर फाइनली कल या परसों से ही हमारा लैब भी सेटअप हो जाएगा। तो लैब के लिए आप लोग काली लिनक्स इंस्टॉल कर लेना अपने कंप्यूटर सिस्टम पर। ओके, डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना, ट्राई करना, नहीं होगा तो बताना।